दोस्तो plant taxonomy से जुड़ा यह हमारा आज का second part है आए चलते हैं सिदे question की ओर तो हमारा आज का पहला question है permanent tissue with various cell in plants is called यानि कि इस्थाई उतक जिनमें विभिन प्रकार की कोशिकाएं पाई जाती हैं कहलाती हैं आपके option है पहला option है simple tissue दूसरा है complex tissue तीसरा है cambium और last है intercalorie marrow stem तो दोस्तों जो permanent tissue होते हैं उनके अंतरगत आते हैं complex tissue जिनमें कि आते हैं जाईलम और phloem तो permanent tissue के complex tissue में विभिन प्रकार की कोशिकाएं पाई जाती हैं यानि कि जाईलम और phloem पाई जाती हैं इसलिए यहाँ पर हमारा जो right option है option भी है अगला question जो कि बहुत important है और कई बार पूछा हुआ question है question है which of the following living cell provide tensile and mechanical strength to the plant यानि कि कौन सा ऐसा जीवित कोशिका है जो कि पौधो को तन्यता और द्रिधता प्रदान करता है तो यहाँ पर living cell की बात हुई है इस बात को ध्यान रखेगा तो यहाँ पर आपके option है पहला option है colon काईमा दूसरा है parent काईमा तीसरा है स्क्लेरन काईमा और last option है none of these तो यहाँ पर आपका जो right option है option A है colon काईमा अगर यहाँ पर dead cell की बात करता तो हमारा answer होता स्क्लेरन काईमा तो question को पढ़ते हुए ध्यान दीजिएगा कि आप से living cell का पूछा है या फिर dead cell का अगला question है which of the following is responsible for conducting radially water and food material in the उडी stem यानि कि जो कास्ठी पौधे है उनकी तनों में जल एवं खाज प्रदार्थों का अरी संवहन होता है तो पौधों में ऊपर की ओ जो water और food का संवहन है conduction है वो जाइलों में फ्लोयन करते है लेकिन जब किनारों की बात आती है यानि कि अगर ये तना है और किनारों पर food का या फिर water का संवहन हो रहा है तो वो होता है वस्कुलर रेस के द्वारा तो यहां पर आपका जो right option है option 4 है तो याद रखेगा आप से जब अरी संवहन पुछेगा तो आपका answer ये होगा अगला question बहुत ये अच्छा question है annual ring in a tree signify the age of the tree what is the annual ring are made of यानि कि व्रिच में वालसिक वले व्रिच की आयू को दरसाता है तो ये जो annual ring है ये किसके बने होते हैं तो आप सभी ने annual ring पढ़ा होगा जब आप जो कास्थी पौधे हैं उनको काटते हैं तो आप देखते होंगे कि उसमें आपको कई ring दिखाई देते हैं तो उस ring को count करके आप पता कर सकते हैं कि उस पौधे की आयू कितनी है तो यहां पर right option है option second है growing secondary xylem यानि कि बढ़ते हुए दृतियक दारू अगला question है monothecus enter are found in यानि कि एक कोष्ट की पराकोस पाये जाते हैं तो अक्सर आपने देखा होगा कि जो enter होते हैं वो डाई थिकस होते हैं लेकिन यहां पर आप से एक कोष्ट की पराकोस उचा हुआ है आपके option है है पहला option है hyalianthus दूसरा है brassica तीसरा है solenum और last है hibiscus तो आपको बता दे कि जो monothecus enter है वो malvacy family में देखने को मिलता है और यहां पर malvacy family का example है hibiscus यानि कि गुडल तो आपका जो right option है option D है अगला question है root hair emerge from यानि कि मूल रोम निकलते हैं तो आपको बता दे कि एक कोष इसकी संरचना epidermis से ही root hair निकलते हैं तो यहां पर आपका जो right option है option A है और एक बात और है जो important है कि जो root hair होते हैं यह unicellular होते हैं इस बात को याद रखेगा कि जो root hair होते हैं वो क्या होते हैं unicellular होते हैं चलते हैं अगले question की और अगला question है casperian thickening occur in the cells यानि कि casperian इस् पाय जाते हैं इंडोडर्मिस में यानि कि अंतह त्वचा में तो जैसा कि हम सभी जानते हैं कि सबसे पहले पाया जाता है epidermis, fincortex, endodermis, pericycle, gyllum और phloem तो यह जो endodermis वाला part है यहीं पर पाया जाता है casperian isthulin चलते हैं अगले question की और बहुत अच्छा question है the somatic cell of any plant there are 16 chromosomes in its pollen mother cell यानि कि किसी पादब की काई कोशिका में गुड़ सुत्रों की संख्या 16 है उसके मात्री पराग कोशिका में गुड़ सुत्रों की संख्या 16 है कि somatic cell में गुड़ सुत्रों की संख्या 16 है तो somatic cell में गुड़ सुत्रों की संख्या 16 है तो पराग मात्री कोशिका में गुड़ सुत्रों की संख्या 16 ही होगी क्योंकि हम जानते है कि जो पराग मात्री कोशिका होती है यह भी diploide होती है तो जब यह diploide है और हमारा somatic cell भ सकते 8 लेकिन यहां पर हमारा जो कोश्चन के कॉर्डिंग एंसर है वो होगा 16 और यदि आप चाहते हैं कि मैं इस तरह के कोश्चन पर एक अलग से वीडियो बनाऊं ताकि आपका यह जो कंसेप्ट है इस तरह के कोश्चन से जुड़ा वो क्लियर हो सके तो प्लीज मुझे कम है जाते हैं तो बहुत ही इंपॉर्टन कोश्चन है यह कोश्चन कई बार रिपीट हुआ है तो आपको बता दे कि जो वेला में टीशू है यह पाये जाते हैं इपीफाइट प्लांट में जैसे की औरकीड में तो यहां पर आपका जो राइट आप्छन है आप्छन में अबजौर्ब करते हैं चलते अगले कोशन के और अगला कोशन इस और कार्क सेल लाफ जानि कि कार्का कोशिकाएं होती हैं तो आपने देखा होगा कि जो पॉधें उनका BahaRI भाग होता है वह नित होता है और वह이지 होते हैं कार्क सैल आपका जो राइट option है option D है dead cell चलते हैं अगले question की और अगला question है flowium always flow from A यानि कि flow हमेशा provide होता है इससे तो जैसा कि हम सभी जानते हैं कि flowium से food जो होता है वो conduct होता है अब food बनता का है तो हम सभी जानते हैं कि पौधों में food का formation होता है leaf में अब leaf से food जाएगा तो leaf से food वहीं जाएगा जहाँ पर food की आव सकता होगी जैसे की root है stem है ठीक तो जहाँ पर आव सकता है ठीक है तो वहीं पर food जाएगा तो sugar source क्या है sugar source है यहाँ पर leaf ठीक है और यहाँ पर sugar sink जहाँ पर आव सकता है ठिक तो यहां पर हमारा जो right option है आपसन एए है यानि कि जहां पर सुगर बन रहा यानि कि जो सुगर सोर्स है सुगर सोर्स से लेकर सुगर सिंख जहां पर आव सकता है चलते हैं अगले question कि ओर अगला question है refides are यानि कि refides होते हैं तो कुछ पौधों की पत्तियों में आपको needle shaped structure दिखाई देंगे जो की बने होते हैं calcium oxalate के तो यहाँ पर आपका जो right option है option C है अगर आपसे question में पूछता कि सिस्टोलित किसके बने होते है तो यहाँ पर हमारा answer होता calcium carbonate तो आपका right option होता B तो याद रखेगा कि refides पूछेगा तो calcium oxalate और यदि सिस्टोलित पूछेगा तो आपका answer होगा calcium carbonate दोने ही important question है और इस तरह के question आपके exam में पूछे जाते हैं अगला question है जो कि बहुत important है growth ring are form due to activity of यानि कि जो विद्धी वले बनते हैं वह किसकी सक्रियता के कारण बनते हैं तो जो growth ring होते हैं वह intercalorie cambium की सक्रियता के कारण बनते हैं तो आपका right option है option B अगला question पुछा हुआ है वेला में टीशू is found in यानि कि वेला में कोशिकाएं पाई जाती हैं तो जैसे कि मैंने पीछे बताया था कि जो epified plant है जैसे कि orchid तो orchid के जो aerial root होते हैं उनमें वेला में टीशू देखने को मिलते हैं तो यहाँ पर आपका right option है option C है चलते हैं अगले question की और which one of the following tissue provide tensile strength against bending and swing यानि कि निम्रिखित में से वह कौन सा उतक है जो मुणने तथा हिलने डूलने के प्रती तनन सक्ति प्रदान करता है तो तनने मुणने और हिलने डूलने के प्रती जो सक्ति प्रदान करने वाली tissue है वो है colon काईमा तो आपका right option है option B अगला question है cork of commerce is derived from यानि कि वैपारिक कार्क विदपन होते हैं तो जो वैपारिक रूप से यानि कि जो commercially use होने वाले कार्क हैं वो किसे बनते हैं तो इस question का जो right option है option A है philogen अगले question की और अगला question है the basic chemical unit of pectine in the middle lamella is यानि कि मध्य पटिका में pectine की आधार भूत रासायनी की काई कौन सी है तो इसका right option है option A गलेक्टूराणिक अमला आई चलते हैं अगले question की और बहुत अच्छा question है और यह question कई बार repeat हुआ है which one of the following is regarded as progenitor of angio sperm यानि की निवलिखित में से कौन आवित बीजियो का जनक माना जाता है तो जो angio sperm का progenitor यानि की जनक माना जाता है वो है नीटेल्स तो आपका right option है option A चलते हैं अगले question की और अगले question है the period of origin of angio sperm यानि की आवित बीजियो की उत्पत्ति का काल है आपके option है पहला option है cretaceous दूसरा है jurassic तीसरा है permean और last है meosin तो angio sperm का जो origin हुआ है वो हुआ है late cretaceous में तो आपका right option है option A चलते हैं अगले question की और question number 49 है companion cell are usually associated with यानि की सह कोसिकाय प्राया संबंधित होती है तो आपको बता दें कि जो companion cell है वो पाए जाती है phloem में और यह जुड़ी होती है scyve tube यानि की चलनी ना लिकाओं के साथ तो यहाँ पर आपका right option है option D है तो दोस्तो यह था हमारा plant anatomy से जुड़ा हुआ आज का वीडियो आपको आज का यह वीडियो कैसा लगा comment करके ज़रूर बताइएगा वीडियो चल लगा हो तो वीडियो को like और share करना मत भूलेगा कोई भी doubt हो आप हमसे comment करके पूछ सकते हैं और यदि आप हमाया channel पर नए हैं और अभी तक आपने हमाया channel को subscribe नहीं किया हुआ है तो please channel को subscribe कर लिजे ताकि जब भी मैं इस तरह के वीडियो upload करूं उसका notification आपको मिलता रहा है तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगले topic के साथ तब तक के लिए जहिन जभारत